देखुए हैं आप और आपके साथ मैं हुराज को गौडी खबरों की शुवात करेंगे और बड़ी खबर के साथ खबरों की शुवात करने जा रहे हैं मध्यपटेश में टीम सिवराज के विभागों का वित्रण हो गया है मुकिमंदी शुवात सिंग चौहान ने बैठर कर अपने पांच मंतियों के बीच विभागों का वित्रण कर दिया है और वरिष्टि विधायक नरुतम मिश्वा को ग्रह मंत्राले के साथी स्वास मंत्राले की जिम्मेदारी दी गई है क्योंकि स्वास मंत्राले वो पहले भी संभाल चुके है जबकि कबल पक्चिल की बात केई जाए तो एक कुशी विभाग इनको दिया गया है मीना सिंग को आदिम चाती कर ल्यार मंत्राले कर जिम्मा सौपा गया है तो वही सिंधिया खे में से मंत्री बनाए गए तुल्थी सिलाव और कुचल संसाधन जबकि गोविन सिंग राजपूत को सहकारिता खाद्य आपूर्टी विभाग की जिम्मेदारी सौपी गई है इन सभी ने मंगलवार को ही राजपूबन में मंत्री पद की शौपकी थी मध्यवदेश में 29 दिन बाद मुक्षे मंत्री शिवरास सिंग चौहान की कीम बनी है और अब इसी कीम के बीच ही विभागों का विटरन भी हो गया है और किस मंत्री को कौन साभी बिभाग मिला है चलितक गाफिक्स के जड़िये एक बार श बार सबच लेते है तो नमलतम मिश्व गहे मंत्राज और स्वस्ट मंत्राले की जिम्मेदारी इनको दी गई है पहले कमला सरकार में स्वास्त मंत्राले देख रहे थे अब जल्सुन साधन विभाग देखेंगे शिवराज के दिनेश में तो कमल पर्टेर को कुशी विभाग की जिम्मेदारी यहाँ पर सौपी गई है तो शिवराज की टीम को यह विभाग मिले हैं जो गर्टेक्स के जरी हम आपको इस वक्त आपके चल्वी के स्क्रीन पर बतारे गोगें सिवराज की सहकारी ताइब उखाद आपूर्टी विभा काले की जिम्मेदारी दी गई है तो शिवराज का यह जो मिनी कैबिनेट है शिव की सेना का जो गठनकन हुआ है और आज विभागों का जिस तरह से बटवारा किया गया है पोट्फोलियों दिये गए है और इसी मिनी कैबिनेट को लेकर हम चर्चा की शुवात करने जा रहे है चानल है डाइस पी चिपा के हमारे साथ लाइफ जोड़ गए हैं जिनके साथ चर्चा करेंगे चर्चा की शुवात रिपाटी जी बहुत स्वागत है मिनी कैबिनेट का गठनकल होता है और आज विभागों का बटवारा जो उ लेकर मंत्रियों को दो दो संभाग कुल दफ संभाग है अपने आज़ा तो दो दो संभाग दे करके उनसे करोना से लड़ने के पहें जिम्मादी दी जाएगी जिससे ऐसा माना जा रहा भी कि कोई विभाग नहीं रहेगा तो उस संभाग में सारे विभागों से जुड़े करोनों से जुड़ी जितनी भी जुरुत की चिज़े हैं वो ये निर्देश दे सकते हैं और उनके उपर मुख्यमंत्री रहे लेकिन कुछ मुख कारण जरूल हुआ होगा जब ये बात निशित तोर पर अंदर खाने पर ये बात हुई होगी कि विभाग देने के बाद भी जिस तरह से प्रभारी मंत्री अपने जिले में प्रभार, अपने प्रभार के जिले में प्रभावी होते हैं, सारे विभागों पे वो अपनी नजल रख सकते हैं, सारे विभागों में आदेश की कर सकते हैं, निर्देश की दे सकते हैं, तो उस तरह इनको विभागों का व किस तरह से करोना से लड़ा जा सकता है किस तरह इस विमारी सुटकाया बाज जा सकता है आम जनता को परिशानी ना हो किस तरह के दूसरे उपाई की जा सकते ये भी हो सकता था लेकिन जो आज विभागों का बित्रण हुआ है तो इसमें बहुत सारे ऐसे बड़े विभाग है जो अभी किसि को नहीं दिये गए है लेखबाग बामन विभाग कुल होते है जिसमें अभी आप समझदेता परिवहन विभाग नहीं दिया गया है सेंटर एक्साइज विभाग नहीं दिया गया है सेल्स टेक्स नहीं है पी-ड़ा-डी नहीं है चिकिस्टा सिख्षा नहीं है तो ऐसे बहुत सारे बड़े विभाग हैं हो सकता है चिकिस्टा सिख्षा स्वास भाग में जैसे पहले था मर्थ था स्वास भाग जिसको मिलता था उसी में मेडिकल एजुकेशन भी होता था चिकिस्था सिख्षा भी नहों होता था, सारे आयरवेद, हुँए पैटी, सारे डाक्टर सुने अधियत होते थे लेकिन दिविया सिंग के सासन काल में चिकिस्था सिख्षा कुछ अलग कर दिया, स्वास बिभाग अलग कर दिया गया था तब से ये परंपरा चली आई, तो नौत्तम स्राजी चुकि सास मंत्री पहले भी रह चुके हैं, तब मुझे लगता है कि उनके पास सिख्षा सिख्षा भी होगा, मेडिकल एश्केशन भी होगा उनके पास, और सबसे बड़ी बात ये ग्रिह विभाग उनको दिया गया है, और सबसे वरिष्ट मंत्री पहले नंबर पर उनके सपत ली है, तो ग्रिह विभाग एक तरह से डमी, जो मुख्य मंत्री के अपने होते थे निर्शाहियोंगी, उनको देते थे क्योंकि SP हुए, DSP हुए, IG, DIG, इन सब की परदस्थापना, इनके ट्रांसफर, तबातना जो जब करोना अंकट है, ऐसे में स्वास विभाग उनको मिला है, तो यह अपने आपने बहुत बड़ी तिम्मवारी है, इधर गोबिन राजपूर जी के पास जो सहकारिता और खाद अपूर्थ निगम विभाग उनको दिया गया है, इनके पास परिवान और राजस्थ जैसे बड़े विभाग थे, वो अब नहीं रहे, उधर दूसी सिलावट स्वास मंत्राले से एरिगेशन, एरिगेशन अपने आपने आपने काफी बड़ा विभाग होता है, जन्सम पर कभी किसके, मतला भी सारे विभाग अभी मुख्यमंत्री के पास है, इन लोगों को जो जो अगाग दे रिगया है, आधिन जाथ विभाग के अपने आप में बिजय साहा बहुट सीनर मंत्री रहे हैं, उनके पास आदिन जाथ कल्याप भाग हुआ करता था, ग्यान सीम्पास कुछ दिनों के लिए गया था, ग्यान सीम् सांसत भी रहे हैं, कई वाग के विधायक रह इसे में मीना सिंग को भी बहुत महत्वपूर विभाग दिया गया है रहा सवाल बाकी और कृषी विभाग ये भी अपने आप में गौरी संकर विशेन के पास कृषी विभाग था बहुत बहुत मंत्री थे लेकिन जब ये मंत्री मंडल का आगे भी स्थार होगा इसमें से कुछ विभागों में कटवती भी हो सकती है मुझे लगता है लेकिन अभी बहुत सारे बड़े-बड़े विभाग बाकी है बित बाकी है बित बहुत ही सीनियर मनिस्टर किसी को दिया जाएगा जैन्त वलेया के पास भी विभाग गवा करता था एक्साइज और स्टेफ भी उन्ही के पास था तो अभी ये बहुत बड़े-बड़े विभाग बाकी है तो मुझे लगता है कि गुपाल भारगव जी को जैसे कि सुमुगाहर चल रही है कि उनको विधानसबा अध्यक्स बनाया जा सकता है तो अध्यक्स अगर वो नहीं बनते हैं इन विभागों में से कोई एक या दो विभाग उनको मिल सकते हैं कुलमलाज के मतलब ये अभी अगर हम प्रेसेंट के सेनाइडियों की बात करते हैं तो क्योंकि कोरोना से जूज ही रहा है पूरा विश्व ये जिन चीजों के सबसे जाधा जबुरत है सिर्फ उनी विभागों का वंचंतिया गया है कि अभी मंत्री मंदल विश्व होना तो अभी और भी बाकी है करोना को के लिए अभी तो गरिष विभाग और सास विभाग यह दो विभाग ऐसे हैं जिसे नीपटने के लिए और फाइनUS को अभलिन, तों मुख्यमंत्री के पाश फाइनस. को अगर नाम के आगए दल्साय है रह सारे विभाग अपने आप में अंडर्श्ट है, तो बड़े विभाग जो है इसमें स्वास्त और ग्री दो विभाग जो है अभी करोना से निपटने के लिए नौतमिस्राजी के हाथ में अभी साकारिता का कोई बिशेष काम नहीं है थोगा बहुत हो सकता है साकारिता का खादेनागरी का अपूर्थी का काम हो सकता है कि आम तक कैसे राहत सामगरी पहुचाए जाए सिचाई विभाग का इस समय मुझे नहीं लगता करोना से पटने के लिए कोई बड़ा उसकी जुरुत है आदिम जात कल्यान विभाग में भी अभी कोई बहुत बड़ी जुरुत नहीं है अभी जुरुत है तो जनसंपर विभाग की ग्रें विभाग की हेल्फ डिवाग मेंट की खादेनागरी का पूर दिवाग की भी हो सकती है थोड़ी बहुत या फाइनेंस की इनकी जुरुत है इस नहीं हम देखें क्योंकि यहां पे जिस तरह से सिंधिया खेड़ने के दो मंत्री बनाएगा है तो इसी रांसे लाव जिस तरह से दवाव बनाया जाता था कबलनाथ की जब सरकार की कबलनाथ कैबिनेट थी उसे रह का दवाओ अब यहां पे नहीं होगा मतलब जिस तरह सरा बिभागों स्वाग यहां पर विभाग का इस वnoники खान चाहते है उसमें बहुत सारे मन्तरी नहीं खाना चाहते यह कि एक सूखा विभाग, एक मलाईदार विभाग, उसमें से भी एरिगेशन डिपार्टमेंट आता है, नौतम मिस्टाजी के पास एरिगेशन ही था, 2013-2018 के बीच में, तो ये विभाग उनका अच्छा है, सहकारिता विभाग, विश्वास सारंग, उनके डेक्टस मंत्रियों म ही अपने आप में ठीक है, लेकिन गुविन सिंध राजपूत के पास जो बड़ा विभाग कह सकते हैं, परिभान और राजस, उसके अपेक्षा इनके पास थोटा विभाग मिला है, गुविन राजपूत को, लेकिन तुलसी सिलावट को एरिगेशन बड़ा विभाग मिला है, तो उनके सामने बड़ी चुनोती है, जल्सम पर विभाग किसके पास है, ये अभी मुख्यमंत्री जी के ही पास है, चुकि इन लोगों के नाम के आगे विभाग नहीं दस्टाएगा है, तो जिसके ने राजपूत को दो बड़े महत्पून विभाग दिये गए है, मतल उप्मुख्यमंत्री बनाए जा सकते हैं, तो उप्मुख्यमंत्री का कोई समयधानिक पद नहीं है, ना उप्मुख्यमंत्री का कोई समयधानिक पद है, ना उप्मुख्यमंत्री का कोई समयधानिक पद है, ना उप्मुख्यमंत्री का समयधानिक पद है, राज्यमंत्री का सम्मय ध्यानिक पद है, मंत्री का सम्मय ध्यानिक पद है. उब मुक्ष मंत्री इसलिए बनाया जाते थे क्योंकि वरिष्था के अंसार एक डिजिगनेशन दिया जाता था कि यह सबसे वरिष्थ मंत्री है. तो अब उपर मुख्य मंत्री नहीं बने तो निस्जित तोर पर सबसे बरिश मंत्री है तो विभाग भी सबसे महतपूर विभाग उनको दिया गया है तो साथितरपदी जी अगर हम बात करें कि अब आने वाले समय में तीन मैं के बाद जिस तरह से जो फिर से मंट्री मिड़ल का विस्तार होगा तो अभी बावन बे भाग होते हैं लगतार हम चर्च करी रहें तो फिर उसमें किस तरह से एड़्जस्ट करने की कोशिश की जाएगी मुझे ध्यान आ गया संसदी सचिव जो जिसके लिए पोर्ट में मना कर दिया है संसदी सचिव नहीं बना सकते हैं उनको पावर रहता है किसी राज्यमंत्री के या कावीना मंत्री के अंडर्म उनको अटेस्ट कर दिया जाता था तो संसदी सचिव मुझे मंत्री नहीं रहते हैं लेकिन अभी बहुत सारा मुझे मंत्री के पास अपना बिसेशा बिकार है बेना अनुमती की भी जरुब नहीं है मुझे लगता है किएंडर में हाई कमाई पास अनुमती ले अभी जब तीन तारीक या तीन तारीक के बाद अगर लाटडाउन खतम हो जाता है करोना के स्थिती कंट्रोल में आ जाती है तब ये दूसरा मंत्री मंदल का विस्तार होगा उस विस्तार के दौरान इधर से उधर विभाग किये जा सकते हैं और कर भी सकते हैं लेकिन थूकि इनके पास अभी लिमिट में ही सीमित विभाग ही दिये गए हैं अभी इरिगेशन डिपार्टमेंट, सलसदी जैसे उनके पास है, गुविंद्राइस्पुत्क्रास दो बड़े विभाग है, तो साहकारिता और खाते नागरी का पूर नियम्द हो सकता है, एक विभाग उनसे ले लिया जाए, इदर गृफ विभाग के साथ स्वास मंत्री चुकि बहुत बरिष्ट है, इनके पास मुझे लगता है कि जैसे रहेगा वैसे ही रह सकता है, इसी तरह आदिन जात कल्याण विभाग अखेला विभाग है, किसी को भी दे, ये विभाग पूरा पूरा देना ही पड़ेगा, पहले अनसूचित जाती जन जाती एवं आदिन जात क अनसूचित जाती विभाग किसी और को दे सकते हैं, अनसूचित जाती विभाग से आने वाले किसी द्यक्ति को, तो ये अभी बहुत सारे विभागों परिवर्तन होगा, नए जो मंत्री आएंगे, बहुत महत्तों विभाग है, जैसे मैंने आप सो कहा पहले भी, अभी, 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 एनर्जी है, उर्जा आपने आप में बहुत बड़ा, खानेज मंत्राले बहुत बड़ा आपने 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 विभाग है, ये बहुत बड़े बड़े विभाग अभी बाकी है, जो लोगों को दिये जाएंगे, आगे चलके जो नए मंत्री आने वा को सभाल पाएंजे और किस तरह का experience उनका देखा जाता है इसके पहले 2008 के पहले वो राजस मंत्राले वो सभाल चुके हैं तो क्रिशी विभाग मुझे नहीं लगता और खासकर इसी उनका जो background है उनका जो business है वो खेती ही है खेती के माध्यम से ही वहां के पटेल माने पटेल म कि ये मंडी पहुंचते थे प्रति दिन जो क्रिशी मंडी होती है और उस मंडी के माध्यम से किसानों को हग दिलवाना अरतियों से छुटकारा दिलवाना जो पूजी खोर लोग हैं उनसे अलग कराना यहां से इन्हों ने अपने श्टार्ट सुरुआत की ती राज़ियत क तो ऐसी इस सिटिंग में बहतर क्रिशी विभाग सभाल सकते हैं और अगर बजी हम बात करें मीना सिंग की है मीना सिंग इसके पहले राज्यमंती रह चुकी है और संभौता है उनके पास महिला बाल विकास भाग के राज्यमंती रही है अनसूचित जायती इस विभाग में भी साइद वो राज्यमंतिर रही है अनसूचित जनजायत से ही आती है वो तो अब सभाव सकती है तीन ये चार उप चुनवा पहली बार उने इस सच्छानने में उप चुनवा जीत के आई थी जब दिव्या सिंग के सासन काव था ता वो बीजेटी से जीत के आई थी तो इसे भी नहीं है जो विभाग जिनको दिये गए है वो बहुत ही सच्छम लोग है मुझे लगता है नरता मिस्तर जी के पास भी ग्रीव विभाग उनके जैसे जो डिसीजन मेकिंग डिसीजन पावर जो है उनके अंदर है आत्मबल है तो व सभुआज मंतरी है जो इनको विभाग दिया गया है सभी अचाग सकते हैं तो उसी इसी इलाबट सभुआज मंतिर है लेकिन इसके पहले बोरा जी के सहांसरम काल में वो दिसीरी सच्छियू थी संभवत है तो वो दिसीरी पास होता है वो मेरे मुझे बेरान लोग जो तो इनको भी अनुभाव और खासकार आभी 15 महिने कर तो अनुभाव है ही इनको और साथी अगर बात करेंगे, आने वाले वक्त में जब भी मतलब काबिनेट का फिर से मतलब मंति मंदल का विस्ताव होता है और नए मंति जिस तरह से बनते हैं तो फिर क्या स्ट्राटीजी रहने वाली है अगर क्योंकि बीजेपी के जितने भी दिगज हो उनको भी अज़ेस्ट करना है जो बाइस यहां से आए हैं कम से कम नौ को तो जिस तरह से मतलब जो प्रैक्सलाइस करने की कोशिश की जारी है जो सूटों के हवाले से ख़बर आरी है कि सिंधिया भी चाहते हैं कि कम से कम उनके नौ जो सब ज़्यादा कट्र सबरता है उनको तो मंती बनाया है तो क्या इस सald Story में आने वाले मंती मंदल विस्तार में मर्ती देवी को जो विभाग पहले से देख रहाइं कि क्या उस औरू को मिल सकता है दिखे यह तो खैरा तो सिंधिया जी कर गितना प्रभाव होता है तो इमरती देवी के पास महिलाबाल विकास था तो अब महिलाबाल विकास भाग उनको दिया जाता है तो कावीना मंत्री ही बनेगी कैबिन मिनिस्टर रही है तो कैबिन मिनिस्टर रहते हुए हो सकता है इस बात का भी समझाता हो इसके पहले बहुत पहले भबर सिंग पोर थ साथ मुंप करेंग गाल में केमिर्म मिनिस्टर थे पटबा जी की सरकार आई वीजेपी में आगये थे तो उनको राजय मंत्री बना दिया था तो यह कोई ऐसा नियम नहीं है गाल मुंप मंत्री रहके भी बबूलाल गौर केमिर्म में मेना जी बहुत स्वागत है हमारे साथ जोडने के लिए और धेर सारी बधाई आपको मेना जी बहुत बड़ी चुनौती है आप लोगों के सामने जिस तरह से विभागों का बटवारा हो गया है किस तरह से इस चुनौती को देखते हैं मैं बिल्गुत चुनौती के रूप में सिवकार करके पूरे प्रदेश में काम करेंगे और क्योंकि मुझे आदिम जाती कल्लार दिवाग माननी मुख्यमंतरी जी ने दिया है मैं माननी मुख्यमंतरी जी का भी धन्वाद करती हूँ जो कि जिस वर करती हूँ और उसी के हिसाब से माननी मुख्यमंतरी जी ने जाबदारी दिया है और मैं ये कह सकती हूँ कि आप सब के सहयोग से पूरे प्रदेश में और हमारे अंसुची जाती जन जाती भाई बेहनों के लिए बहुत अच्छा काम करेंगे और आप सबका भी हम सहयोग लेंगे इस आप सबके सहयोग से भी हम और अच्छा काम करते कायें मीना जी इस वक्त हमारे साथ चानल हडा इसकी टिपाटी जी भी जुड़े हुए हैं जो आपसे सवाल करेंगे मीना जी बहुत बहुत स्वागत आपका रीवा और सहडोल दो संभाद के जिम्मेवारी आपको दी गई है तो इस दोरान आप इन्ही खेत्रों में रहेंगी कि भौपाल भी आएंगे जी अभी तो भौपाल में ही रहने का रहा है क्योंकि आपको पता है कि कोरोना जैसे महामारी बिमारी फैली है देश दुनिया में तो मानी मुख्यमंत्री जी का ये कहना है कि आप लोग वीडियो कॉंसरेंसिंग के जरिए कमिशनर, कलेक्टर, जन प्रतने जी प्रतने जी और उसके बाद जो समाजिक संगठनों के जो तमानी लोग है तो उनके माध्यम से कनेक्ट होगा मीने जी मैं आपको रोकना चाहूंगे इस वक्त हमेरे साथ फोन बंती घुतछी के जोंड़ने के लिए जिए बिल्कुल मानि मुक्हमंती जी ने जो विश्वास मुझे में जट किया गया उसको पूरी इमानदारे के तार्थ विश्वास पर खरा उतरूंगा और भारत कर्षी तौदान देश है ग्रषी भारत की आर्थी वास्ता की रीड है अगर रीड मजबूत होगा इसको सब्सक्राइब हो जाते हैं उन्हों कर दो आएंगे जो उनको संभाग दिया गया है उसका वो निग्रानी करेंगी आप किस तरह करेंगे में भी होसंगावा नर्वदापुरम दंभाग और जबलबूर दंभाग से वीडियो कांफेंसिंग के माद्यम से हमारे करिश्णर आईटी कलेक्टर अदिकारियों से सभी से वीडियो कांफेंसिंगे माद्यम से शक्या करें के डेली अपडेट लेंगे और पहली प्रात्मितना हमारी है कोरोना को नियन्तिक करना को अमामत्यपरदेस से व्यस्टे से वागाना उसके बाद जो मुझे जिम्मेदारी ती यह क्रसी जिवाग की त जो कि मद्यपरदेस में 70% किसान है और क्रसी बादारी जाथी जो लागता हूं में पूरे भारत में सभी उत्यों गंदे बंद ज्यापार बंद लेकिन क्रसी भिवाग यह सा खेती है जो चालू रही और किसानों ने अन पेदा किया जिससे लोगों को दोल टाइम बोजन मि जो रहे नहीं तो इससे में पूरे रोज़कार थे उसर बंद हो गया ते लिकिन क्रसी भिवाग यह सा जिसे रोज़कार के उसर उफलब कराया तो मैं शुबाग जाली मानता हूं अपने आपको कि मैं किसान का बेटा हूं मुझे क्रसी किसानों के उस्टान की लिए जिम्म जो थोड़ा बहुत हमको मालूम था आप विद्यार्थी परिशन समय से हमारे मित्र है कि आपने साइध अपनी राजनी की मंडी से ही स्टार्ट की थी किसी मंडी से विल्कुल मंडी में गिसानों को जो लूट होती दुकी सोसन होता था उसके कि लाब मैंने नड़ाही गिदी और उस रड़ाही में Congressman山el Ind J में मैं मेरे जो कुछ भी हूं मैं किसानों के संगर्श के कारण हूं किसानों को निया जिलाने लिए ही किया है, और मेरा जीवन ही पूरे, किसानों के लिए नहीं सुट रहा है, और इसलिए मुझे मेरी UH, दिल का मनपजब जिसके किसानों के लिए इंद्मराबू, उसका विभान मुप्यमंदी रिया जिनका बहुत दिल आवार्वे करता हूँ, और किसानों को, आप हर समस्के हर करेंगे किसानों को किभी प्रचाजी तखलीप नहीं होने से लिगों गबल दी मतलब मैंने सही बताया अपनी एंकर हेड को कि आपने मंडी से किया आप याद नहीं रखते हैं हम याद रखते हैं आपके पूरा उसको मैंने आप नहीं याद रखते हैं मैंने इल्ली को प्राटर जी का आप गोसित करवाया पूरे देख में वाज़ाजी के पक्चाथ साल बाग और हर्ता जिल्ये के किसानों को 25 करोड़ों के दिलवाए कि मैंने सबसे बड़ी बात है उनको जिस तरह से कर्जमाफी का मुद्दा जो आप लोगों ने लिया था कांग्रेस ने उठाया कर्जमाफ करेंगे कर्ज नहीं माफ कर पाए क्या उस परफ आप जाएंगे उनकी कर्जमाफी की तरफ आप प्रयास करेंगे देखिए किसानों के साथ सबसे बड़ा दोका अगर किसे ने किया है तो कांग्रेस ने राहुल गादी ने और कमलनाची ने किया है उनके साथ खिलवार किया है और किसानों की संस्ताहों को बेंग कुछ ओ व्यूटरी बेंग के इसको बरबाद किया है लेकिन हम किसानों के साथ को दोगा दढ़ी नी करते हैं इन्हों ने तो सिर्फ सक्टा प्राथ दर्मिक लीए की लिए किया था इसके अलावा सुन ने ब्याज दर पर शिवराज ये पहले कांगरेस के राज में आटा पर सेंड पर लाएं और जीरो पर सेंड पर सेंड़ाज गजेने काम किसानों को हम पढ़ियार की बिजली किसानों को हम सिचाई की रवस्ता मैं आपको बताना चाहता हूं कि मद्द्परदेश में भाजपा की सब्कार 25 में बनी थी उस समय सारे साथ लाग हेक्टर में सिचाई थी पचार साल और अंग्रेजियों के समय से लेकिन इन 15 वर्सों में भाजपा सरकार में 40 लाख हेक्टर से अधिक रिचाई किये जो पूरे देज में बिखा रहे हैं उसके लिए हमारे किसानों ने जो मेहनत की और सरकार में किसानों को बिगली और सिचाई की जो व्यवक्ता दी तोई रादी उसका ही पहिला में जो 15 महीनों में जो कुछ भी अब यवस्थाई रही हैं उनको लाने में कितना उनको दूर्स्त करने में कितना वक्त लगेगा फिर यह जो 15 मेने में जो बिखरी है उसको हम बिल्कुल फीर महीने के अंगर इसको पत्री पला देंगे बिल्कुल ठीक्टा देंगे वह कर दिया मानि मुख्य मंजी जी ने इसको काम कर दिया जो विजारा सा 15 मेहिने में बिल्कुल फुना आपको एक बासर से बधाई और हम चाहेंगे क्योंकि अब आप ही अन्ने दाताओं के सर्वे सर्वा है चलते चलते तृपाटी जी भी आपसे एक और सवाल करना चाहेंगे कमल जी हर अंधेरे के बाद रात के बाद सुबह होता है और आपके साथ यह हुआ है अपने लंबे सच्चे में जाठ है आप दस से बारा साल आप अडिक रहें मुलकर पूरी तरह से संगहर्श में मैं इन्हें देखिये साय है कि बार अजिता है और नहीं नेड़ा की तक रादो हंसी वहाथ यह है समय है dalतां में ओनौर की भी में पराजित ने श swiftly सकता तका परहसा नीं ऌसकता लेकिन पराजित में वढता हुए मुझाद मेरी जीत हुई ऐए और आप सब्की शुटत और इस वर नहीं आवसर्द किया तो हम इसका सदूत्यों करेंगे मैं मानर्वदा से प्रात्ना करता हूं और कि मुझे वो शक्की दें कि मैं जो मुझे बंदी जी ने मुझे पिष्वात किया उसमें खरा उतनूर मद्यपधियस के किसानों को हिंदुस्तान का नंबर एक परि क्रसी उत्परने हियाद करें उसकी जो उसके पर उसके लिए मैं मां से प्रात्ना करता हूं और कि मुझे विस वागए है तो जगड़ा होगा हमारा आपका फिर से नहीं बिलकुल आएंगे बिलकुल बहुत शुक्य है पटिल साहब मीना जी हमारे साथ जुड़ी हुई है मीना जी हम आने वाले समय में क्योंकि चुरौतियां वाके में बड़ी है और महत्पूर्ण विभाग के जिम्मेदारी आप संभाल रही है तो किस एसे हम आने वाले समय को देखते हो और क्या कुछ नवा जिनके लिए भी जो अच्छा काम हो सकता है वो हम जिनुन आप सत्को करके दिखाएंगे मीना जी सहडोव संभाग में ही आजिन जाट कल्यान वाग जादारा ज्यान सिंग जी के पास भी था आपके पास भी आया जी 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 तो ये अच्छी बात है ना कि वही के काम करने का सभा के हम लोग को प्राप्त हो रहा है और मांजी ज्यान सिंग जी भी बहुत अच्छा काम कर रहा है थे जब वो ट्राइवल मिनिस्टर थे और आज मांजी मुख्यमंति जी ने ये जो आप से बहुत अच्छा काम करने कहा पयाज करेंगे और आप सबका भी सहीयोग मिले ऐसी मेरी प्रात्रा है आप सबसे जी बिलकुल क्योंकि सहीयोग तो हमेशा साथ रहेगा मीराजी क्योंकि कई बार ऐसा होता आया है हमने कई बार ऐसा देखा है अभी हमने पंदा महीने में भी यह चीज़े देखिए जो हिटगाही है जो लाभाती है उसको मतलब जो सरकार के तो योजना है संचालित की जाती है उनका लाभ सीधी सीधी नहीं पहुँच पा रहा है तो कितनी कसावट हम आने वाले दिनों में आपके जरीए देखेंगे कि किस तरह से कसावट आपके विभाग में रहेगी कि जो योजना हैं उनका सीधा फायदा हिद्गाहीं को मिले जी जी बिल्कुल पूरे जमीन तक हम लोग प्रयास करेंगे कि जिस भाई बेहन के लिए जो भी योजना बनी हैं उनको उनके पास तक पहुंचे ऐसे हमारा पूरा प्रयास होगा हमारे पूरे बिभाग के अधिका कर्मचारी रहते हैं हम पूरे मुनटिंग करते रहेंगे पूरे मद्ध मेरा जी आप अपनी शेटर की जनता प्रदेश की जनता को क्या कुछ संदेश देना चाहेंगी इस वक्त जी जी मैं सबसे पहले अपने शेटर की ने बहुत धन्दमाद और उन सब का बहुत अभी न जो ये कैबनेट मंत्री का जो दर्जा प्राप्त हुआ है मैं अपने शेटर की जनता का धन्दमाद करती हूं क्योंकि उनका योगदान बहुत है पूरा पूरा योगदान है और उनके आसिरवास्ते ही यहां हूं और मान्नी मुख्यमंत्री जी ने मुझे भरोसा किया इस मान्नी मुख्यमंत्री जी का भी भहत तहे दिल से उनका तुक्रियादा करना चाहती हूं मेरे संगठन के सभी पदधिकारियों का भी धन्नवाद करना चाहती हूं और जो भी जाई तो जिस समय मिलेगा हम बराबर काम करते रहेंगे यह हमारी डियूटी है अभी विधायक तो किदायत के नाते से भी बराबर में खेतर में काम कर रहे थी और अभी मंत्री के दाइट पर हूँ तो मैं कोशिश करूँगी कि अच्छे सचा काम करके हम प्रदेश की जनता को दे निजन निवेदन करना चाहिए बिलकुल चलते चलते आपको एक बार फिर स्वराज परिवार के तरफ से धेल सारी बधाई और साधुवाद की आपको जो महतपूर विभाद की जिम्मदारी सौपी गई है आने वाले समय में हम चाहेंगे कि हमें कुछ नया नवाचार इस विभाद में भी देखने को मिले बहुत शुक्री हमेरा जी हमाई सवजूने के लिए बातचीत करने के लिए तो तुपाडी जी चर्चा हमने की और चर्चा से हमें ये तो समझ में आ रहा है कि सब अभी से ही कमर कस्ते बाठे हुए है उनको भी भाग मिला है नहीं नाम अंतिपद मिला है उम्मीद इसे भी पिरीत मिला है कांग्रेस सरकार बन गई थी उम्मीद नहीं थी शिंदिया जी का जाना यह सब होना जो प्रयास बीजेपी के बड़े निता सुरू में कर रहे थे नरुतम जी हो यह खुद सिराज जी हो कि सरकार आलपमत में है बहुत सारा इसमें संतोस है उसको कैसे भुनाया जाए आखिर अंतिपद मिला लिया उसको अमीद जो थी उनको उसके अंसाद मिल गया विपरीत में मिल गया उनको नहीं उम्मीद थी कि हम फिर से पांच साल बाद ही चुनाओ लड़ेंगे तब सरकार बनाएंगे ऐसे कमर कसना उनका जरूरी है और कमर नहीं कसेंगे तो साड़े तीन साल बाद चुनाओ है तो जनता कमर कस देगी पिलकुल साड़े तीन साल बाद जनता कर कमर कस देगी लेकिन उससे पहले अभी उप्चुनाव भी होना है, 24 उप्चुनाव भी है, तो हम अगर देखें, उसको लेके फिर जिसरा से पॉर्टफोलियो विट्रित किये जा रहे हैं, तो उसका कितना इंपक्ट पड़ता है, बहुत अंचेटी है, पॉर्टफोलियो से बहुत जादा वो विकास कार करा सकते हैं, इरिगेशन डिपार्टमेंट हो है, पी डवलुडी है, पंचायत अभूम गर्मिन विकास है, तो अपने छेतर में ज्यादा पैसा अवंटिप कर सकते हैं, उसका थोड़ा बहुत पर पड़ जाता है, लेकिन यह जो चौभी सुप्चु होने हैं, तो उसमें से 22 उप्चुनाओं महतरपूर हैं, वो 22 उप्चुनाओं ऐसे महतरपूर हैं कि उनमें जनता ने आपको जीत करके भेजा, और आप मात्र 15 महीने डेर साल में फिर से आगये चुनाओं लड़ दें और आपने पार्टी छोड़ी है, उस पार्टी को छो जिसता सकती है, जिन राज नाराण ने फिर बाद में राय बरेले की जनता से ये कहा, कि जब उनसे अपनी कुछ डिमांड लेकर के वो लोग गए मांगने तो बोले जब तुम इंद्रा जी के नहीं हुए तो मेरे क्या होगे, मैं कोई काम नहीं करूँगा, तो ऐसी इस्ति जैसा हम लोग फोच रहे हैं, कि चार और बनने हैं, उसमें विशाहुलाल, एदल सिंग कंसाना, और राजवर्धन सिंग दत्ती गाओं, और हर्दीच सिंग डरू, ये चार लोग ऐसे हैं, जो इंडिपेंडनेंट कह सकते हैं, ये एदल सिंग और विशाहुलाल तो दिग् नहीं बनाया, तो ये इन चार लोगों को बिजेपी बनाती हैं, नहीं बनाती हैं, चूँकि उधर तो सिंग्या जी से उनकी बात हुई, अठारा में भी उनका काम बन रहा था, ये चार और पहुँच गये, तो अठारा में से वो 6 मंत्री बनाएंगे, अब इन 4 को बनाना ह हैं, तो बहुत सारे ऐसे दिगज नाम भी कट सकते हैं इस बार, जिनको सब सोच रहे हैं कि मंत्री इनको बनना ही है, तो मुष्किल तो खड़ी हो सकती है, फिर आने वाले समयवे, स्वामन जे सी बिठाना पड़ेगा, सिवराज जी है, माहिर है इस मामने को, स्वामन जे स और किस मंत्री को कौन सा विभाद दिया है, उस पर हमने चर्चे की बहराल, दीजे चाहते, तुमस्कार